हेलो फ्रेंड्स, ये सेकंड सेशन है The_dalit_canon का। फर्स्ट सेशन का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फर्स्ट हमने समझा था कि The_dalit_canon क्या होता है, दलित टर्म क्या होता है, दलित लिटरेचर के बारे में बात की थी, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात की थी, दलित लिटरेचर कौन लिख सकता है, ये सारे के सारे बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं दोस्तों, इसे ज़रूर आप अच्छे से समझना। और Dalit movement की कुछ इंपॉर्टेंट लाइन एक्सट्रैक्ट करके आप अपने एग्ज़ाम में इनको कंबाइन करके लिख देना। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का session. When we talk about Dalit movement तो हमारी जो अटेंशन है वो जानी चाहिए दो रीजन्स पे, Maharashtra and the Hindi belt. जो मराठी है, महाराष्ट्र में मराठी बोली जाती है ना, Marathi records the first movement in Dalit literature in 1950s, ठीक है। और यहाँ पे जो Dalit movement था वो एक क्रांतिकारी टाइप का था, एक अच्छी लीडरशिप में चल रहा था, जिसकी वजह से ही ये वहाँ फलता फूलता है। जैसे बी आर अंबेडकर जी की लीडरशिप थी वहाँ पे, ज्योतिराव फूले जी के आइडियाज़ थे। ज्योतिराव फूले दोस्तों महाराष्ट्र के रहने वाले थे और इन्होंने अनटचेबिलिटी को ख़त्म करने के लिए बहुत सारा काम किया था, वुमेन की सिचुएशन को सुधारने के लिए। और बाबा अंबेडकर जी के बारे में तो आप सब जानते ही हैं। तो फ्रेंड्स आप यहाँ लिखना the progressive ideas of Jyotirao Phule and the intellectual leadership of B R Ambedkar inspired Dalit writings in Marathi. तो दोस्तों बॉम्बे में ही क्यों शुरुआत होती है, इसका एक ठोस रीज़न ये है कि जैसे हम जानते हैं कि बॉम्बे क्या है, कमर्शियल सेंटर है, उस समय भी था और कल्चरल एक्सचेंज काफ़ी होता था वहाँ पे ऑल ओवर द वर्ल्ड, ठीक है। लोग आते थे जाते थे, व्यापार करते थे, एंशिएंट एंड मॉडर्न कल्चर। तो यही रीज़न था कि Dalit began their education with the British. वहाँ के एरिया में थोड़ा, अ, मतलब उन्हें पढ़ने लिखने का मौका मिल गया होगा। और दोस्तों जो इलिटरेट लोग थे वहाँ पे एक पोइट का नाम याद रखिए, poet Daya Pawar. He was aware that the Dalits were illiterate, वो पढ़े लिखे नहीं हैं। बहुत सारे ऐसा तबका है समाज का कि जिन तक ये अवेयरनेस जगाने के लिए उनको कुछ करना पड़ेगा, इसलिए उन्होंने, आ, सॉन्ग्स के माध्यम से उस कम्युनिटी को अवेकन किया अपनी पोएम्स के माध्यम से। दे वर प्रोवाइडेड, जो इलिटरेट तबका था, they were provided with poems, folk songs and musical instruments, in other words a cultural tradition. एक कल्चरल ट्रेडिशन के माध्यम से उन्हें अवेयर किया गया ये सब चीज़ें समझाकर, ठीक है दोस्तों। अवेयरनेस जगाई कि आपका सोसाइटी में क्या स्टेटस है, आपको मतलब अपने लिए, अपने अधिकारों के लिए फाइट करना पड़ेगा, इस तरह से उन्हें समझाने की कोशिश की। और दूसरी ओर दोस्तों हिंदी बेल्ट में ये जो मूवमेंट था इसका जो प्रभाव था वो बहुत कम दिखाई दे रहा था। हालांकि the region of Agra as early as nineteen fifties and through nineteen sixties Ambedkar's writing were translated and disseminated and they influenced literary production. Ambedkar ji की राइटिंग्स को उस एरिया में, आगरा वाले एरिया में सर्कुलेट किया गया, स्प्रेड किया गया और उससे थोड़ा प्रभाव पड़ा। बट क्या होता है कि जो creator of the Hindi canon like Ramchandra Shukla ji, उन सबको पढ़ना पसंद नहीं करते थे इस तरह के लिटरेचर को, और उन्होंने उन्हें टच भी नहीं किया। और दोस्तों वहाँ पे कोई स्ट्रॉन्ग लीडरशिप भी नहीं थी बी आर अंबेडकर जी जैसी, जिसकी वजह से ये मूवमेंट इतना स्ट्रॉन्ग नहीं हो पाया और लोगों की अटेंशन बहुत ही कम गई दलित लिटरेचर की तरफ। दोस्तों कि जो हिंदी बेल्ट वाले लोग थे, they did not challenge the varna system, और वो अपनी कास्ट हायरार्की को इंटैक्ट रखते हुए मतलब इस भेदभाव को ख़त्म करना चाहते थे, जो कि थोड़ा मुश्किल था।
और दूसरी ओर the Maharashtra experience was on the contrary a revolutionary one, क्रांतिकारी टाइप का था। There Ambedkar had hit out at Manuvad and had consigned the Manusmriti to flames. ये भी आप जानते ही होंगे कि उन्होंने मनुस्मृति को जला दिया था और लगभग पौने चार लाख या चार लाख लोगों के साथ मिलकर बुद्धिज़्म को अपना लिया था। और उस बुद्धिज़्म जो नया रिलीजन था, Navayana Buddhism, new vehicle, Navayana means new vehicle, उस रिलीजन को अपनाया था। और एक तरह से वो ये एक मैसेज था समाज के लिए कि या तो ये सब चीज़ों को ख़त्म कर दो, नहीं तो लोग अपना धर्म छोड़ के कन्वर्ट हो जाएंगे दूसरे में। तो दोस्तों ये सारे इस तरह इस लेवल तक ये आंदोलन पहुंच गया था कि मनुस्मृति को ही जला दिया था अंबेडकर जी ने। तो दोस्तों Dalit movement जो था ये चाहता था transformation of the structure of the society, कि ये जो भेदभाव वाली कहानी है ये ख़त्म हो, कुआं पानी सबके लिए होना चाहिए, टेम्पल यहाँ पे ऐसा नहीं होना चाहिए कि शूद्र का है तो ये टेम्पल में नहीं आ सकता, इस कुएं से पानी नहीं भर सकता। सोशल जस्टिस होना चाहिए, हर एक इंसान की अपनी एक पहचान है, सबको भाईचारे के साथ रहना चाहिए। और दलित की जो इकोनॉमिक स्थिति थी वो भी बहुत दयनीय थी, उसमें भी उनको बाकियों के अधि-, बाकियों की तरह अधिकारों से वंचित नहीं रखना चाहिए। एक तरह से सब अपॉर्चुनिटीज़, सब इक्वल राइट्स उनको मिलने चाहिए। और इसी तरह का जो इन Dalit literature था उसमें भी ये सारी चीज़ें रिफ्लेक्ट होती थी कि Dalit literature में क्या लिखें, कोई मतलब किसी को खुश करने के लिए कोई फैंसी, कोई इमेजिनेशन, इस तरह की स्टोरी तो वो लिखेंगे नहीं। वो दलित कॉन्शियसनेस के साथ लिखते थे कि एक दलित जो है वो कैसा महसूस करता है समाज में, उसकी पेन, उसके एंग्विश को। ठीक है दोस्तों। फ्रेंड्स यहाँ पे हमने समझा कि दलित जो मूवमेंट है ये बॉम्बे से ही पहले क्यों स्टार्ट होता है। दो बेल्ट के बारे में बात की हमने, महाराष्ट्र एंड हिंदी बेल्ट, एक जगह सक्सेसफुल है, एक जगह थोड़ा इसका दबदबा कम है रेवोल्यूशन का। और ये भी हमने ज्योतिराव फूले जी के बारे में जाना, बी आर अंबेडकर जी की लीडरशिप के बारे में जाना, और उनकी जो राइटिंग्स थी जो आगरा में सर्कुलेट होती हैं उसका एक पॉइंट वो भी है हमारे पास। ठीक है दोस्तों, हिंदी में, हिंदी बेल्ट में ये क्यों फेल हुआ, जो वर्णा सिस्टम को चैलेंज नहीं करना चाहते थे। तो इस तरह से आप इस टॉपिक में से भी कुछ इंपॉर्टेंट लाइंस को एक्सट्रैक्ट करके वैल्यू एडिशन के तौर पर अपने, अ, Dalit canon में ऐड करके एक अच्छा सा आंसर लिख के आ सकते हैं। I hope दोस्तों आपको ये Dalit canon में जो मैंने समझाने की कोशिश की है इन शॉर्ट आपको समझ में आया होगा और आपके लिए हेल्पफुल भी रहेगा। Thank you very much.